हमारे चेहरे के ऊपर एजिंग के साइन जल्दी से दिखाई ना दें। एजिंग के sign means wrinkles, fine line, झाइयाँ, झुर्रियाँ, ये देरी से आएँ। ये फेस पैक आपकी इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करने वाला है। इस फेस पैक के रेगुलर इस्तेमाल से आपकी स्किन में नई जान आ जाएगी, क्योंकि ये फेस पैक कोलेजन को बढ़ाएगा, आपकी स्किन को हेल्दी रखेगा, आपकी स्किन को Glowing बनाएगा। Green Tea से बना ये फेस पैक कोलेजन को बढ़ाने में हेल्प करता है, हमारी स्किन को हेल्दी रखता है। यहाँ तक कि अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करोगे, आपके चेहरे के ऊपर अगर Pigmentation है तो उसको भी ठीक करेगा। हमारे चेहरे के ऊपर उम्र के निशान जल्दी से दिखाई ना दें, इसके लिए Green Tea अकेली ही सक्षम है। लेकिन इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने इसमें जो दूसरे इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं वो भी सभी के सभी हमारी स्किन को हेल्दी Glowing बनाने के लिए, जवां बनाए रखने के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो आप खुद सोचिए कि जब इतने सारे इंग्रेडिएंट आपस में मिल जाएंगे, वो अपने गुण एक दूसरे में छोड़ेंगे, तो ये फेस पैक कितना पावरफुल बन जाएगा। अब बात आती है इस फेस पैक को कौन-कौन लगा सकता है। इस फेस पैक को कोई भी लगा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप हफ्ते में दो बार लगाएं, हफ्ते में तीन बार लगाएं, ये आपकी चॉइस है। लेकिन अगर आप इसको रेगुलर लगाओगे तो ये आपकी स्किन के ऊपर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दिखाएगा। ये आपकी स्किन की एज को आपकी एक्चुअल एज से छः से सात साल छोटा दिखाएगा। यही तो हम सब चाहते हैं ना। हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel Beauty With Nature By SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग खुश होंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताएं कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। तो देरी किए बिना चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ।
चलिए सबसे पहले हम अपने चेहरे को साफ़ कर लेते हैं। अपने चेहरे को मैं गुलाब जल से साफ़ कर रही हूँ। उसके बाद हम अपना फेस पैक लगाएंगे। फेस पैक लगाने से पहले अपने चेहरे को साफ़ ज़रूर करना है। साफ़ सुथरे चेहरे के ऊपर ही फेस पैक लगाएंगे। अगर हम ऐसे ही अपने चेहरे के ऊपर फेस पैक लगा लेंगे तो चेहरे के ऊपर अगर कोई डस्ट, मिट्टी वगैरह या मेकअप लगा हुआ होगा तो हमारी स्किन अच्छी होने की बजाय और ख़राब हो जाएगी। इसलिए अपने चेहरे को पहले क्लीन ज़रूर करना है, ठीक है।
सबसे पहले हम एक चम्मच जौ का आटा लेंगे। आप जौ का आटा ले सकते हो, बेसन ले सकते हो, घर का आटा ले सकते हो, जो आपके पास इस समय अवेलेबल हो आप वो ले लें, ठीक है। मैं यहाँ जौ का आटा ले रही हूँ। ये हमारी स्किन को सॉफ्ट, मुलायम और चिकनी बनाकर स्किन में निखार लाएगा।
आधा चम्मच लेंगे कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी Pigmentation को दूर करने के लिए तो बहुत ही अच्छी होती है। ये टैनिंग को हटाएगी और स्किन पर ग्लो लाएगी। अब हम ऐड करेंगे इस Face Pack का स्टार इंग्रेडिएंट एक चम्मच green tea.
Green tea collagen को बढ़ाती है। इसी वजह से हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइननेस देरी से आती है। ये हमारी स्किन को हेल्दी रखती है। इसके इस्तेमाल से Pigmentation भी दूर होती है।
ये हमारे चेहरे के ऊपर से डेड स्किन को भी निकालती है।
आधा चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel को तो स्किन के लिए वरदान माना गया है। ये एजिंग को रोकने में सक्षम है। इसके इस्तेमाल से फाइन लाइंस, रिंकल्स देरी से आती हैं क्योंकि ये स्किन को हाइड्रेट रखता है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के लिए हम लेंगे गुलाब जल। गुलाब जल हमारी स्किन को नमी देगा ताकि स्किन पर झुर्रियाँ देरी से आएँ। चेहरे के ऊपर निखार और चमक लाने के लिए गुलाब जल बहुत ही अच्छा होता है।
पहले आप इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह से मिक्स करके देख लें। अगर ये ऐसी कंसिस्टेंसी में तैयार हुई है कि जो आपके चेहरे के ऊपर आसानी से टिक पाए, तब आप इसमें कुछ और ऐड मत करना। बट अगर आपको लगे कि ये आपके चेहरे के ऊपर टिक नहीं पाएगा, लग नहीं पाएगा क्योंकि ये टाइट है, तो आप इसमें थोड़ा सा गुलाब जल ऐड कर लें ताकि ये आपके चेहरे के ऊपर आसानी से टिक पाए। अब हम इसे अपने फेस के ऊपर अप्लाई करेंगे। बहुत अच्छे तरीके से अपने पूरे फेस और गर्दन के ऊपर लगा लेंगे। ठंड की वजह से मैं तो इसको सिर्फ अपने चेहरे के ऊपर लगा रही हूँ, गर्दन पे नहीं लगाऊंगी। अगर आप चाहो तो आप अपनी गर्दन पे लगा सकते हो।
आपने जब भी इस Face Pack को लगाना है, आधा घंटा पहले इसको तैयार करके रख लें ताकि Green Tea अपनी सारी क्वालिटीज़ इन इंग्रेडिएंट में मिक्स कर दे। जब ये सारे इंग्रेडिएंट एक दूसरे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएंगे, अपनी क्वालिटी एक दूसरे के अंदर छोड़ देंगे, तो इस Face Pack का निखार दोगुना से तिगुना हो जाएगा।
ये Face Pack आपके चेहरे के ऊपर जो झुर्रियाँ और झाइयाँ आ गई हैं ना, उनसे लड़ेगा और चेहरे के दाग धब्बों को कम करने में भी आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। हमारे चेहरे के ऊपर एजिंग के साइन जल्दी से दिखाई ना देने लग जाए ना, इसके लिए Green Tea का ये Face Pack तो बहुत ही बढ़िया है। आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करके देखें। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि इस Face Pack को बनाने के लिए इसमें मैंने जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, अगर आपको उसमें से कुछ सूट नहीं करता तो प्लीज़ उसको स्किप कर दें, बिल्कुल यूज़ ना करें या पैच टेस्ट करके देखें। अगर आपको कोई ईचिंग या रेडनेस नहीं आती तो इसका मतलब आप इस Face Pack का इस्तेमाल कर सकते हो। इस Face Pack को अपने चेहरे और नेक के ऊपर लगाने के बाद आप इसको 15 मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ दें। उसके बाद हम इसको वॉश करेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस Face Pack को लगे 15 मिनट हो गए हैं। अब मैं आपको अपना चेहरा वॉश करके दिखाती हूँ। देखिए कितना प्यारा रिजल्ट आया है।
ये फेस पैक हमारी स्किन को Glowing तो बनाएगा ही बनाएगा, इसके साथ साथ हमारे चेहरे के ऊपर प्री मैच्योर एजिंग के साइन दिखाई ना देने लग जाएं। अगर हमारी एज बढ़ गई है, हमारी स्किन के ऊपर रिंकल्स, फाइन लाइंस ऑलरेडी आ चुकी हैं, तो वो वहीं कंट्रोल हो जाए, उसके ऊपर भी वर्क करेगा। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करने का।
मैं अपने चेहरे के ऊपर कोकोनट ऑयल लगा रही हूँ।
आप अपने मनपसंद कोई भी क्रीम लें, कोई भी moisturizer लगाएं, लेकिन अपनी स्किन को कोई भी फेस पैक लगाने के बाद मॉइस्चराइज ज़रूर करें। तो आप भी इस मैजिकल फेस पैक को बनाएं, इसके मैजिकल रिजल्ट्स पाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।